इस देश में चलती फिरती और सड़ी गली लाशे हैं और असलियत यह है कि इस देश के प्रधान मंतरी ने सत्र से पहले आठ मिनट पच्चिस सेकंड का संबोधन किया और मनीपूर के लिए उनके पास मात्र चटिस सेकंड थे मनीपूर की बात पर वो कहते हैं कि उनका दिल दुख से भरा और क्रोध है मनीपूर पर वो कहते हैं कि इससे देश 140 करोण लोगों की बेज़ती हो रही है और उसके बाद वो 36 गरोर राजस्थान पर घिनोनी गंदी राजनीती करने लगते हैं शर्मानी चाहिए मोदी जी आपको आप एक निरलज और कायर प्रधान मंत्री हैं उस विडियो को देखने के बाद अगर आपके पास मात्र 36 सेकंड का वक्त है और आप सब भी समाज की दुआई दे रहें तो दुर्भा के है इस देश का कि आप इस देश के चुने हुए प्रधान मंत्री है और असलियत यह है कि उस विडियो की हैवानियत उस विडियो की दरिंदगी में जितने वो सैक्डो दरिंदे जम्मेदार है उतनी ही आप और आपकी सरकार जम्मेदार है अगर समय रहते हुए आप मनीपुर पर बोले होते आपने मनीपुर पर कारवाही की होती तो 77 दिन पुराने विडियो को देखकर इस देश की आत्मा कापना उड़ती और आपका मन अभी सिर्फ पीड़ा और क्रोध से भणा है सत्ता आपके हाथ में है संस्था आपके पास है पुलीस आपके पास है बिरेंसिंग को बरखास्त करना आपके हाथ में है आप चुब बैठे हुए शर्मानी चाहिए आपको कि उस वीडियो के आने के बाद आप इतनी गंदी घिनोनी राजनीती कर रहे है असलियत ये है कि उस दरंदगी को देखकर इस देश की महिलाओं को लग रहा है हर औरत को लग रहा है कि वो नगन है वो निर्वस्तर है और उसके शरीर को मानो नोचा जा रहा है 77 दिन पुराने उस वीडियो में दो अरतों को निर्वस्तर करके नंगा करके सड़कों पर गुमाया जा रहा है उनकी योनियों उनके स्तनों को छुआ जा रहा है उनको खेत में लेकर उनके साथ सामुहिक बलापकार होता है F.I.R. हो जाने के बावजूद एक भी ग्यक्ति की गिरफतार ही नहीं होती और सत्र शुरू होने से पहले आपके पास मात्र 36 सकेंड है माईपुर के लिए 77 दिन बात स्मृती रानी जी आप जागी है इतनी देर लग गई आपको आते आते प्रधान मंतरी 4 मई के इस वीडियो की खबर आपको आज लगी है इतनी नाकाम इतनी निकम्मी इतनी नपुनसक सरकार के प्रधान मंतरी आप आपको इर्म नहीं था ऐसा हुआ हो क्योंकि हमारी अपनी आशंका है कि मनिपुर में इंटरनेट बैंग है ऐसे तमाम वाक्य हुए हैं और मीडिया के मेरे साथियों अगर प्रधान मंतरी को कटगरे में खड़े करकर दो शब्द दो सवाल पूछे होते मनिपुर पर तो आज ये आक्रोश नहीं दिखाना पड़ता आज न्याय की गुहार नहीं लगानी पड़ती आज सुप्रीम कोट को सुवो मोटो कोगनिसंस नहीं लेपी पड़ती मनिपुर की लेकिन प्रधान मंतरी आपकी चुप्पी से ज़ादा शर्मसार करने वाले तो आपके वो दो शब्द हैं जो आपने मनिपुर पर बोले आपका दिल पीडा से भरा है आपको क्रोध है ना आपकी पीडा दिखती है ना आपका क्रोध दिखता है क्योंकि दिखती वो दो नंगी औरते हैं जिनके शरीर को नोचा जा रहा था और आप विदेशों की यात्रा करते रहें आख पर पट्टी बांग कर सिर्फ लच्छेदार बात करते रहें माफी मांग ये मणीपुर से माफी मांग ये मणीपुर की औरतों से माफी मांग ये देश की हर उस औरत से जिसको आज लगता है कि वो निर्बस्त्र है जिसको लगता है उसकी आत्मा ही नहीं उसके शरीर को भी नोचा जा रहा है शर्मानी चाहिए आपको दुर्भाग यहें कि 140 करोड देशवासियों के प्रधान मंत्री हैं